हेलो दोस्तों टॉप्टेन धमा का चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे एटीसी के बारे में यानेगी एर ट्राफिक कंट्रोल टावार्स के बारे में ग्राउंड बेस्ट एर ट्राफिक कंट्रोलर द्वरा रदान की जाने वाली एक सेवा है जो जमीन पर नियंत्रित हवाई खेत्र के माध्यम से बीमान को निदेर्शित करती है दुनिया भर में एटीसी का प्राफिक उद्धेश टकराब को रोखने और बायू यतियार्थ के प्रवाह को वेबस्तित करने के लिए बनाई गई है इसकी कंस्ट्रक्शन 2002 में खतम की गई थी नमबर 9 इंडियन पोलिस इंटरनेशनल एरपोर्ट जो उनेटे स्टेट्स अफ अमेरिका में श्ती थे जिसकी उंचाई 106.07 मीटर याने की 348 फीट जिसकी कंस्ट्रक्शन 2006 में कंप्लेट की गई थी नमबर 8 वियन इंटरनेशनल एरपोर्ट जो उस्ट्रिया में श्ती थे जिसकी उंचाई 109.07 मीटर याने 358 फीट है इसकी कंस्ट्रक्शन 2006 में कंप्लेट की गई थी नमबर 7 आबोदाभी इंटरनेशनल एरपोर्ट जो UAE में श्ती थे इसकी उंचाई 109 मीटर याने 358 फीट है इसकी कंस्ट्रक्शन 2011 में कंप्लेट की गई थी नमबर 6 काईरो इंटरनेशनल एरपोर्ट ये इजिप्ट में श्ती थे इसकी उंचाई 110 मीटर याने 361 फीट है इसकी कंस्ट्रक्शन 2010 में खतम की गई थी नमबर 5 गुवांग जोहू बायो इंटरनेशनल एरपोर्ट जो की चाईरो में श्ती थे जिसकी उंचाई 110 मीटर याने 361 फीट है इसकी कंस्ट्रक्शन 2004 में कंप्लेट की गई थी नमबर 4 हनेडा इंटरनेशनल एरपोर्ट जिसे टोकियो इंटरनेशनल एरपोर्ट भी कहा जाता है जो की जापान में श्ती थे इस टावर की उंचाई 115.7 मीटर है याने की 380 फीट इस टावर की उंचाई 121.31 मीटर याने की 398 फीट है इस टावर की कंस्ट्रक्शन 2006 में कंप्लेट की गई थी नामबर टू कौलालमपूर इंटरनेशनल एरपोर्ट जो मेलेशिया में श्ती थे जिसकी उंचाई 130 मीटर याने की 426 फीट है इस टावर की कंस्ट्रक्शन 1998 में कंप्लेट की गई थी नामबर वण सुभरनभूमी इंटरनेशनल एरपोर्ट जिसे निव बेंककोक इंटरनेशनल एरपोर्ट भी कहा जाता है जो थाइलाइड में स्ती थे जिसकी उंचाई 132.2 मीटर है याने की 434 फीट ये टावर 2005 में बनाया गया था हुआ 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 है